श्रानी बाब बताएए न अच्छा अच्छा हम समझ गए आप हमें इसे नहीं बता रहे हैं क्योंकि हम आपकी संतान नहीं है ऐसा कभी नहीं कहना शुबा ऐसा आपने कैसे कह दिया आप तो हमारी संतान से भी बढ़कर है अब अब हम कभी दुखी नहीं होगी जे जगने कांट पड़ी ही निर्ममता के साथ किया गया है ऐसी कुरूता हमारे राज्यकाओं के अपराधिक प्रवत्ती वाला मनुष्य तो नहीं कर सकता अक्षर शाह साथ ते कह रहे हैं सम्राथ जे घिनिर्त कार्य अवश्य किनी विदेशी लुटे रों जेनेशन स्टाको होगे द्वारा क्या गया है जाने वजाने का बहुत चाओ फेना तुम लो अब पताओ कुछ लड़की कौन से जिसका तुम लों ने साथ दिया थे वो लड़की बहरोच के राज को मारी शोभार तक आने में इतनी तीर कौन है जो हमारे साबजादे के रास्ती में आगे है खेर जाने दीजिए कासर की चाल बाजियों से हम अच्छी तरसे वाकिफ हैं हमें एक बात अब तक समझ में नहीं आई किया आप कौसर से इतनी नफरत क्यों करती है उसकी नजर आप पर नहीं आपकी दौलत पर नजर किसकी नहीं है अमी गजनी में एक वही औरत है जो हम प अबामर्हूम का वो सफाक सुलूक नासूर बन चुका है हमारा हक हम से चीन कर हमारे नकारा भाई को दे दिय और हमें कैद खाने में डाल दिया तको अपना दुख बड़ा लगता है हम माहें एक ऐसी माँ जिसके हजीज और पेकसूर पेटे का ये पहरहमी से गदल कर दिया कातल भी बेटा और जिसका कतल हुआ वो भी बेटा अब दिल पर हाथ रखके खई है हम पर क्या बीथ रही है तो क्या करते अम्मी हमें भी मजबूर कर दिया गया था हमने कानूनन ना कोई कुनाह किया है और ना जुर्म बल्कि एक हकदार को उसका हक दिलाया गजनी के तक का असली वारिस गजनवी था गजनवी है और गजनवी ही रहगा उन्होंने तुम लोगों के साथ असा क्यूं की क्या चाहते थे वो लोग गण राज कमारी सोभा को अधर रहे हैं गो है अमारा शिकार कि यकिन से कैसे कैसे तो हम यकिन तो मुझे भी नहीं है लेकिन उसके पैनावर से ऐसा लगता है कि वो शहर्जादी शो भाई होगी तो ठीक है चलो उठा ले ते हैंसे चलो चलो राच कुमारी जी बोजन का समय हो गया है मेरे पेट में भी चुए कूदे हैं तुम जाओ चुपला हम अपने बाईय को खिला कर आते हैं जाँ जाँ प्रबदे बाईय को खिला कर आते हैं